Hello dear students, class four lesson five the magic pot summary मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी खाली फाइव मिनट्स में। तो सबसे पहले टाइटल समझ लेते हैं। टाइटल है एक ऐसे मैजिक, ऐसे जादुई पॉट का जो कि एक दिन शुभदत्त को मिलता है। अब ये शुभदत्त कौन है? शुभदत्त है एक पुअर लकड़हारा जो कि पाटलिपुत्र में रहता है और उसे एक दिन यक्षाज मिल जाते हैं। यक्षाज क्या होते हैं? यक्षाज होते हैं भगवान के दूत जो मनुष्य का टेस्ट लेने के लिए, परीक्षा लेने के लिए धरती पर आते हैं। तो एक दिन जब गरीब लकड़हारा शुभदत्त वुड में वुड काट रहा था, लकड़ी काट रहा था, उसे चार यक्षाज देखते हैं जो कि अच्छे सिल्क क्लोथ्स पहने हुए थे, शाइनिंग ज्वेलरी पहने हुए थे, जैसे आपने राजा महाराजाओं के सीरियल्स में देखा था। तो उसी तरह उसे चार यक्षाज मिलते हैं बहुत ही अच्छे कपड़े पहने हुए। अब वो सोच के घबरा जाता है कि भाई कहीं ये मुझसे गुस्सा ना हो जाए और गुस्से में मुझे श्राप ना दे दें, कर्ज होता है श्राप। तो ये सोचकर उसके डर के मारे पैर कांपने लगे। जबकि जो यक्षाज होते हैं वो अच्छे लोग होते हैं, वो इतना किसी के ऊपर अत्याचार नहीं करते हैं। वो चक्र, वो यक्षाज शुभदत्त से प्यार से पूछते हैं तुम कौन हो? तो यक, तो शुभदत्त जवाब देता है मैं एक गरीब लकड़हारा हूँ। तो यक्षाज उसके फटे हुए कपड़े देखते हैं, उसकी पतली निर्बल बॉडी देखते हैं, तो उसे मदद करने के लिए सोचते हैं, तो उसे एक ऑफ़र देते हैं। और ऑफ़र क्या होता है? Work for us for one month, एक महीने तक हमारी सेवा करो, हम तुम्हें इनाम में कुछ देंगे जो और तुम फिर कभी भूखे नहीं रह पाओगे। तो एक महीने तक उसे क्या करना है, उसे यक्षाज की सेवा करनी है, उन्हें नहलाना धुलाना है, वस्त्र पहनाने हैं, खाना पीना खिलाना है, तो फिर यक्षाज उसको एक इनाम देंगे। ये सब सोच के वो खुश तो हो जाता है, लेकिन वो सोचता है कि मेरी फैमिली का क्या होगा। तो इसका भी सॉल्यूशन यक्षाज निकालते हैं। वो बोलते हैं tonight we will send you to your wife in dream, आज रात तुम अपनी बीवी के सपने में जाओगे और उसे ये बताओगे कि तुम एक महीने तक हमारे साथ हो और तुम एक महीने बाद वापस आओगे, और अगले दिन जब वो सोकर उठेगी तो उसको खाने पीने की चीज़ें और कुछ पैसे मिल जाएंगे, जिससे जब तक तुम नहीं लौटोगे उसका गुजारा चल जाएगा। ये सब सुन के शुभदत्त खुश हो जाता है और कहता है I will gladly work for you, अगर ऐसा है तो मैं आपके लिए खुश होकर काम करने को तैयार हूँ। शुभदत्त यक्षास के साथ चला जाता है, उन्हें नहलाता धुलाता है रिवर में, उनको कपड़े पहनाता है, सिल्क पहनाता है, which they produce out of nowhere. Out of nowhere का मतलब है जादू से, जिन्होंने जो कि कपड़े उन्होंने जादू से बनाए। अब ये शुभदत्त के पास थोड़ी थे सब कपड़े वपड़े। फिर जब खाने की बारी आई तो उसने कहा कि महाराज मेरे पास तो कुछ भी खाना नहीं है। तो उनमें से एक यक्षा हंसते हैं और कहते हैं हमें पता है, ये लो ये पॉट, ये लो ये बर्तन, और इसमें से हाथ डालो और जो तुम्हारे दिमाग में चीज़ आएगी खाने की वही तुम्हारे सामने अपीयर हो जाएगी, यानी कि वो एक जादू का पॉट उसको देते हैं। शुभदत्त के दिमाग में सबसे अच्छी चीज़ एक प्लाव आती है, तो वो प्लाव के लिए बोलता है और अपना हाथ डालता है। लो एंड बिहोल्ड माने जादुई तरीके से गिली गिली छू करके उसके आगे राइस आ जाते हैं हाथ में। तो फिर वो और चीज़ों के बारे में सोचता है, मीट और सैलेड और दही वगैरह के बारे में सोचता है, वो सारी चीज़ें उसके सामने आती जाती है जिन्हें कि वो गोल्ड प्लेट्स में सजाकर यक्षास के आगे रखता है, परोस देता है। फिर वो सोचता है भाई वाह क्या जादुई पॉट है। शुभ शुभदत्त ने यक्षास के साथ पूरे एक महीने तक काम किया और फिर एक महीना पूरे होने के बाद यक्षास बोलते हैं तुमने हमारी काफ़ी सेवा करी, अब तुम बताओ तुम्हें हमसे क्या चाहिए। तो शुभदत्त कहता है कि मुझे सिर्फ आप बदले में ये जादुई पॉट ही दे दो।
तो यक्षास कहते हैं, हम तुझे जादुई पॉट तो दे देंगे, लेकिन अगर तेरा ये पॉट टूट गया तो वो वापस मेरे पास आ जाएगा। But I want the pot and nothing else, लेकिन मुझे तो सिर्फ पॉट ही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, शुभदत्त बोलता है। शुभदत्त पॉट लेकर अपनी वाइफ के साथ आता है, घर पहुंचता है, अपनी वाइफ के पास देखता है और बड़ा ही खुश होता है। उसकी बीवी और बच्चे बहुत खुश होते हैं अपने पिता को एक महीने बाद देखते देखकर और फिर वो उन्हें मैजिक पॉट दिखाता है। उस मैजिक पॉट में से वो अपनी वाइफ को खुश करने के लिए कुछ क्लोथ्स और ज्वेलरी निकालता है, जिससे वो सब बहुत ही भौचक्के रह जाते हैं। फिर वो डिसाइड करते हैं, अब हमारे पास किस चीज़ की कमी है, चलो क्यों ना अपने पड़ोसियों को बुलाकर एक पार्टी दी जाए। ठीक है, तो वो पार्टी के बारे में विचार करते हैं। तो क्या है सीन देखो, ये शुभदत्त है, ये इसकी पॉट है और यहाँ पर पार्टी हो रही है। तो शुभदत्त सारे गांव वालों को पार्टी के लिए इनवाइट कर देते हैं। अब भैया सब लोग आते हैं, देखते हैं, बहुत खुश होते हैं, उन्होंने ऐसा बेहतरीन खाना कभी नहीं खाया। आपस में गॉसिप करने लगते हैं कि तुम तो एक गरीब लकड़हारे हो, इतना पैसा कहाँ से आया कि तुम इतना अच्छा फूड अरेंज कर सको। तो ये सुनकर शुभदत्त थोड़ा प्राउड फील करने लगता है और दांत दिखा के हंसने लगता है। उसे डर लगता है कहीं कोई उसका पॉट चुरा के ना ले जाए, क्योंकि सब ये जानने के लिए बहुत इच्छुक है कि आखिर ये पॉट, आखिर ये सब फीस्ट वो कैसे मैनेज कर पाया। वो सब उससे पूछते हैं, पूछते हैं, बार बार पूछते हैं। इसे देखकर थोड़ा घमंड आ जाता है उसके अंदर और वो गप मारते हुए बाहर ले आता है अपना पॉट और कहता है, देखो मुझे यक्षास ने मैजिक पॉट दिया है क्योंकि मैंने बहुत मेहनत करी और ये मुझे कुछ भी देगा। और इतना इतरा कर वो पॉट को डांस करने लगता है लेकर हाथ में, और क्या होता है मज़े की बात कि पॉट उसके हाथ से गिर जाता है, टूट जाता है। और जैसे ही वो उसे उठाने के लिए, उन्हें इकट्ठा करने के लिए, जमा करने के लिए कोशिश करता है, इतने में ही वो पॉट वहाँ से वैनिश हो जाता है, गायब होकर यक्षास के पास लौट जाता है। शुभदत्त को अपने करे पर बहुत पछतावा होता है और फिर वो कहता है, हाय काश मैं इतना बुद्धू ना होता कि मैं इतनी बोस्टिंग ना करता, बोस्टिंग यानी इतनी बातों को बड़ा चढ़ा के ना बताता, और मैं कितना बुद्धू निकला। अब उसके पास कुछ भी नहीं है जिससे कि वो पॉट वापस ला सके। शुभदत्त यक्षास को ढूंढते हुए फिर से जंगलों में चला जाता है, लेकिन उसे कभी यक्षास नहीं मिलते हैं। शुभदत्त एक बुद्धू बन के रह जाता है। तो ठीक है, ये थी स्टोरी। I hope आपको समझ आ गई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देंगे। Bye bye.